इस गर्मी के मौसम में हम एक लाख एसीज आपको फ्री में लेना चाहता है ऐसे एसीज जो सिर्थ गर्मी कंट्रोल करने में मदद ही नहीं करते लेकिन देश की गरीब ही भी कम करते है ऐसे एसीज जो इलेक्टिसिटी पर नहीं चलते और नाचरली भारत को थंडा रखने में हेल्प करते है बात हो रही है इनकी ये है पेड़, आम के पेड़ और हम आपके साथ मिलकर इस गर्मी के मौसम में एक लाख पेड़ लगाना चाहते है ये है हमारा आज तक का सबसे एंबिशिस प्रोजेक्ट जो हम अकेले बिलकुल नहीं कर सकते हैं हमें आपकी मदद की जरूरत है इस साल हीट वेव ने हम सब का जीना मुश्किल कर दिया है देश के कई एरियाज में टेंपरेचर्स 45 डिग्रीज चू रहे हैं और अभी में का मैना शुरू भी नहीं हो आया है गर्मी बढ़ रही है और इन heat waves का impact हमारी economy पर होता है कैसे हमने detail में इस video में explain किया है लेकिन हमें विश्वास है कि कोई भी problem solution के बिना जनम ही नहीं लेता गर्मियों में एक और चीज हमारे घर आती है और वो है mangoes ये आम आपको आम से खास बना सकता है और वो भी आपकी life में उथल पुथल किये बगेर यूशली हम आम खाते हैं और आम खाने के बाद ये गुठली कच्रे में फेक देते हैं अगर कभी समय मिले तो आपके शहर के landfill में जाईए आपके और मेरे ही घर के गीले कच्रे के वज़े से लेकिन आज का वीडियो आपको गिल्टे करने के लिए बिलकुल नहीं है एक सिंपल सा सल्यूशन डिसकस करने के लिए है क्योंकि इस गुठली से मुफ्त के AC यानी पेड लग सकता है पेड जिन्हें हमने सालों से इतना फॉर ग्रांटेड ले लिया है कि हम उनका इंपोर्टेंस ही भूल गये है आपको विश्वास नहीं होगा लेकिन एक आम का पेड पचास सालों में 217 टन ऑक्सिजन प्रड्यूस करता है 81 टन कार्बन अब्सॉर्ब करता है और इसका कूलिंग इफेक इतना जादा होता है कि मानो आपने 5 ACs 1000 घंटों के लिए चालू रखे और ये बात सिर्फ एक आम के पेड किया और हम बात कर रहे हैं एक लाख पेडू पिछले दो सालों से हमने शुबजीत सर के साथ मिलकर एक एकस्पेरिमेंट किया हमारे व्यूवर्स को एक सवाल पूछा कि इस साल आपने आम खाये जरूर लेकिन कितने पेड लगा है हमारे सोचल मीडिया के फॉल्वर्स को रिक्वेस्ट की कि आम खाने के बाद गुठली कच्री में ना फेके इंस्टेड हमें दीजिए हम इने कलेक करेंगी पेड लगाएंगी और ये पेड किसानों को डोनेट करेंगी ताकि इन से कल आम बन पाए और ये फल आपकी अगली पीडी खा पाए महाराश्ट्रा फार्मर सूसाइड्स में नंबर वन है रीजन ये है कि environment और economy का balance बिगड रहा है और हम इस problem को at least 1% सुधारना चाहते हैं पहले साल में हमने 8,000 पेड लगा है दूसरे साल हमने 25,000 पेड लगा है और अब target बहुत जादा high है एक लाख पेड और ये अकेले करना impossible है यूजूली हम सोचते है कि पेड लगाना बहुत easy है process करीका आसान है बट ऐसा नहीं है एक बीज से पेड बनने का बहुत difficult और लंबा कहानी है एक गुठली को जब हात में आता है उसको इतम बच्चे के तरह संभालना पड़ता है अगर आम की बात करूँ तो 9 मेने तक संभालना पड़ता है जिसके पहले कि वो एक पेड बन सके एक लाग पेड बहुत बड़ा amount होता है बहुत huge number है एक लाग पेड के पीछे हमें कम से कम 10 लाग गुठलियां collect करने पड़ेगी क्योंकि जो गुठलिया हमारे पास आती है उसको quality check करके, germination करके, grafting करके और एक साल तक जब रखते हैं तो almost 20% ही survive हो पाता है यानि एक लाग पेड successfully लगाने के लिए हमें at least 10 लाग गुठलिया लगेंगी आम खाने के बाद गुठलियों को ऐसे पानी से साफ कीजे फिर उन्हें सुखाईए और गुठलिया सूखने के बाद उन्हें इस address पर post कर दीजे आपका काम हो गया, फिर हमारा काम शुरू होता है इसमें involvement में तीन टाइप के लोग हैं पहला जो पेड को बनाने में हिल्प करते हैं, दूसरा जो पेड को बढ़ा करने में हिल्प करते हैं, तीसरा जो फार्मर्स है जिसको ultimately लगा के बढ़ा करते हैं इस एक छोटी सी action से तीन फायदे होते हैं आपके लिए मानों ये एक summer project है, जो आपके society में, आपके family में execute कर सकते हैं इंडिया, भारत इस वक इतना बड़ा देश होते हैं, 200 million dollar का mango export करता है लेकिन Thailand जो इसमें एक नमबर पे है, वो लगबख 800 million dollar mango export कर रहा है इंडिया से इतना छोटा है, लेकिन उमसे चार गुना जादा एक्सपोर्ट है, ये एक सोचने लाइक बात है आम बहुत ही खास होता है, क्यूंकि हम सब को आम पसंद है, इंडिया के 80% जगह में आम होता है कहा जाता है कि इंडिया में 500 से जादा वाराइटी के आम होते हैं टेक्निकली देखा जातों आम एक एवर ग्रीन पेड है, उसमें कभी पते जड़ नहीं आता है, तो ऑक्सिजन बहुत ज़ादा देता है और बड़ी बात बताओ, आम का जो एक पेड होता है ना बड़ा, उसमें हर टाइप के पक्षी, हर टाइप के इंसेक्ट, हर टाइप के लिविंग बिंग्स उसमें पाए जाते हैं टेरिटोरियल होने के बाद भी आम का एक ऐसा जगह है पेड़ है जा हर टाइप का लिविंग बिंग सस्टेनेबल बायो डाइवर्सिटी आपको मिलता है आम सच मुझ खास है इस पूरे प्रोजेक्ट में हमारा लाख और रुपयों का खर्चा होने वाला है क्योंकि हमें खाद खरीदना होगा ट्रांस्पोर्टेशन अरेंज करना होगा एक्चुली ये एक लाख बेड लगाने होंगी और उनकी देख भाल करनी होगी लेकिन हम आपसे डोनेशन बिलकुल मागना नहीं चाते हैं इन फैक्ट हम आपको कुछ देना चाता है ये फॉलोईंग लव टी शिर्ट हमारे लिए स्पेशल है इनहीं से हमारे मिशन की शुरुआत हुई थी हमने ये टी शिर्ट वेस्ट कॉटन और प्लास्टिक बोटल स में इन्वेस्ट करेंगे भारत के फ्यूचर में और एन्वार्मेंट को साफ रखने में इन्वेस्ट करेंगे यानि आप हमारी मदद तीन तरह से कर सकता है एक है हमें गुटलिया भेज कर दूसरा है हमारे टी शर्ट खरीकर ताकि हम इस इनिशेटिव को फंड कर पाए और लोग बन सकते हैं पिछले तीन साल से जो एफर्ट कर रहे हैं यह अब उसका थोड़ा बहुत सक्सेस दिखने लगा है सक्सेस यह होगा कि जब एक फार्मर अपने आम के पेड़ के नीचे बैठेगा उसको टेंशन नहीं होगा कि मेरे इंकम कैसे होगा और उसके सामने आम लटके होंगे यह तीन से चार साल का प्रोसेस है आम से पेड तक एक गुठली से पेड तक यह पूरा तीन से चार साल का मेहनत है अगर यह वीडियो वाटसाप, यूट्यूब, फेस्बुक, इंस्टाग्राम सब जगाओं पर मिलकर एक करोड लोगों तक पहुंचता है तो एक लाख पेड लगाने का टार्गेट बिलकुल मुश्किल नहीं है क्योंकि मुझे यह विश्वास है कि आप मैंसे एक पॉर्सेंट लोग तो होंगे जो सल्यूशन का हिस्सा बनेंगे, so share this video in your WhatsApp groups, tag your favorite friends, celebrities, teachers, leaders और उनके साथ एक कदम उठाईए, natural ACs लगाईए, क्योंकि एक के करने से क्या फरक पड़ता है, लेकिन एक के करने से बहुत फरक पड़ता है, और इन दोनों लाइन्स में सिर्फ एक का फरक है, and that's the reason why फरक पड़ता है.